Hello everyone, welcome to Solution Hub. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं literary term जिसका नाम है एंटी क्लाइमैक्स। पिछली वीडियो में हम क्लाइमैक्स को कर चुके हैं। क्लाइमैक्स में हमने पढ़ा था जब हम किसी अनइम्पोर्टेंट से इम्पोर्टेंट फैक्ट की तरफ बढ़ते हैं तो उस सीरीज को कहा जाता है क्लाइमैक्स। एंटी क्लाइमैक्स उसका बिल्कुल अपोजिट होगा। जब हम इम्पोर्टेंट फैक्ट को पहले लिखकर बाद में अनइम्पोर्टेंट फैक्ट को लाते हैं तो वो एंटी क्लाइमैक्स होता है। So a statement which begins seriously and ends trivially. तो कोई ऐसी स्टेटमेंट, कोई ऐसा फैक्ट जो कि सीरियसली इंपॉर्टेंट फैक्ट के साथ तो चालू होता है लेकिन एंड्स ट्रिवियली, एकदम बेहुदा अजीब तरीके से खत्म होता है, अनइम्पोर्टेंट फैक्ट के साथ खत्म होता है, तो वो एंटी क्लाइमैक्स की श्रेणी में आ जाते हैं उसके examples. So from important to unimportant ये हम बात कर चुके हैं कि जब कोई भी इंपॉर्टेंट फैक्ट पहले दिखाएंगे और उसके बाद हम अनइम्पोर्टेंट फैक्ट दिखाएंगे। जैसे पहले कह दिया कि आई डाई, फिर कह दिया आई फेल। हालांकि फेल होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन डाई मरना बहुत बड़ी बात है। तो उसने पहले बड़े फैक्ट को रखा फिर छोटे फैक्ट को रखा। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट को पहले रखकर और फिर अनइम्पोर्टेंट फैक्ट को रखेंगे। So that is called anti climax. Important बात यह आती है कि ये बैथोज के नाम से भी जाना जाता है। Very very important thing, it is also known as bathos. Bathos इसका दूसरा नाम कह सकते हैं। बैथोज से क्वेश्चन कई बार आया है तो इसे बैथोज के नाम से भी जाना जाता है। फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के लिए इंपॉर्टेंट है ये। He lost his watch. अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे he lost his wife, his daughter, his son and his watch. तो पहले तो कह दिया कि उसकी वाइफ जो है वो उसे खो दिया, उस बंदे ने, कोई बंदा है उसने पहले अपनी वाइफ को खो दिया, फिर कहा कि उसने अपनी डॉटर को खो दिया, फिर कहा उसने अपने बेटे को खो दिया, और फिर एंड्स ट्रिवियली his watch, यानी कि अपनी घड़ी को भी खो दिया। हालांकि घड़ी उसके लिए इतनी मायने नहीं रखती जितनी उसके बेटे, फिर उसकी बेटी, फिर उसके जो है वाइफ, वो मैटर करती है। तो पहले इंपॉर्टेंट थिंग को बताया गया है, फिर अनइम्पोर्टेंट थिंग को बताया गया है, his watch को। तो इस तरह के फैक्ट जो है एंटी क्लाइमैक्स में आ जाते हैं। आगे देखते हैं हम, I die, I faint, I fail. I die यानी कि मैं मर गया, कोई बंदा है वो कह रहा है कि मैं मर गया। फिर उसने कहा आई फेंट, मैं बेहोश हो गया। सीधा मरने से कहाँ आ गया, बेहोशी पे आ गया। तो वो कहता है कि मैं बेहोश हो गया। फिर वो कहता है कि मैं फेल हो गया, आई फेल, मैं उसे पूरा नहीं कर पाया, उसे कंप्लीट नहीं कर पाया, मैं उसमें कामयाब नहीं हो सका, उसमें फेल हो गया। तो फेल होना कोई बड़ी बात नहीं थी, बेहोश होना भी कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन डाई मरना वो उससे बड़ी बात थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात थी। तो जब इंपॉर्टेंट से अनइम्पोर्टेंट फैक्ट की तरफ बढ़ेंगे तो एंटी क्लाइमैक्स के एग्जाम्पल्स बनेंगे वो। आगे के एग्जाम्पल्स में देखते हैं, I could, I could do anything for you but die.
अब एक बंदा है, वो अपनी प्रेमिका से कह रहा है that I could do anything for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, बट डाई, लेकिन मर नहीं सकता। अच्छा, ये बट वाले जो एग्जाम्पल्स होते हैं ना, बट के बाद छोटे मोटे वर्ड्स ले आते हैं, ये थोड़े बहुत वर्ड्स ले आते हैं, ये इसके कंट्रास्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, इस मतलब जो लिखा है उसके अपोजिट को रिप्रेजेंट करते हैं। यानी कि पहले तो उसने कह दिया मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, बट लेकिन डाई, मर नहीं सकता मैं, यानी कि ये बट के बाद वाले नेगेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, नेगेटिव सेंटेंस को रिप्रेजेंट करते हैं। I could do anything for you, मैं तो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, लेकिन वो कहता मैं मर नहीं सकता, तो कुछ भी कहाँ हो गया। तो पहले इंपॉर्टेंट फैक्ट कह दिया कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ, बाद में कह दिया मर नहीं सकता, वो अनइम्पोर्टेंट बात कर दी, तो पूरे के पूरे सीन का मजा खराब कर दिया उसने। आगे देखते हैं आगे के एग्जाम्पल्स में दिया है a soldier fights for glory and shilling a day. अब पहले तो कह दिया एक सोल्जर की बात कर ली कि एक सोल्जर है वो युद्ध में लड़ने गया हुआ है, तो पहले तो कह दिया a soldier fights for glory कि वो गर्व के लिए लड़ता है, अपने देश के लिए लड़ता है, अपने गर्व के लिए लड़ता है। एंड शिलिंग अ डे, अच्छा शिलिंग यहाँ पर करेंसी के तौर पर यूज हुआ है, तो कह दिया कि फिर फिर कह दिया कि वो शिलिंग के लिए, ये करेंसी है यहाँ पर, फिर कह दिया कि वो करेंसी के लिए लड़ता है। पहले तो बड़ी अच्छी बात कही कि गर्व के लिए, अपने प्राइड के लिए लड़ रहा है, बाद में बहुत ही ट्रिवियल थिंग कर दी, बहुत ही बेकार सी बात कर दी कि वो करेंसी के लिए लड़ रहा है। तो इस तरह के इंपॉर्टेंट एंड इंपॉर्टेंट फैक्ट की तरफ बढ़ना एंटी क्लाइमैक्स के अंदर आ जाता है। आगे के एग्जाम्पल्स में भी हम इसे देखते हैं। He gave me a lecture in honesty, gave me his blessing and overcharged me in his bill. अब कोई बंदा है वो रेस्टोरेंट में गया, वहां पर उसने देखा कोई उसका जो मतलब जहां पर वो खाना खाने गया है वहां का जो मैनेजर है वो उसे लेक्चर दे रहा है। ऑनेस्टी पे उसने बहुत लेक्चर दिया उस बंदे ने, फिर उसे अपनी ब्लेसिंग्स भी दे दी उस बंदे को, और बाद में क्या कहता है कि मेरे को बिल में ओवरचार्ज कर लिया, तुच्छ बात कर दी, बहुत ही ट्रिवियल थिंग कर दी। तो पहले तो अच्छी बात की, ऑनेस्टी की बात की, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ब्लेसिंग की बात की, ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर बिल में ओवरचार्ज कर लिया, फिर कहाँ की ऑनेस्टी रहेगी उसकी, मतलब उसने बाद में तुच्छ बात कर ली, अनइम्पोर्टेंट बात कर ली। आगे के एग्जाम्पल्स में देखते हैं the wisest, brightest and meanest of mankind. Mankind यानी कि मानवता के लिए बात की गई है। सो द वाइजेस्ट, यहाँ पर कह दिया कि वो बुद्धिमान है, वाइजेस्ट है यानी कि वो बुद्धिमान है। फिर कह दिया ब्राइटेस्ट, प्रभावशाली है, उसका प्रभाव काफी है। फिर कह दिया मीनेस्ट ऑफ मैनकाइंड यानी कि काफी मतलबी भी है। पहली बात तो कही कि वो बुद्धिमान है, तो बुद्धिमान है तो बहुत अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट थिंग है। ब्राइटेस्ट है, प्रभावशाली है, उसका प्रभाव है काफी लोगों पे, तो वो भी अच्छी बात है। लेकिन मीनेस्ट बहुत ही मतलबी बंदा है।
तो मतलब ही बंदे के लिए यूज कर लिया, यानी कि ट्रिवियल थिंग कर दी, तुच्छ बात कर दी। तो जब अनइम्पोर्टेंट से इंपॉर्टेंट थिंग की तरफ हम, सॉरी, इंपॉर्टेंट से अनइम्पोर्टेंट थिंग की तरफ हम बढ़ते हैं तो ये एंटी क्लाइमैक्स के एग्जाम्पल्स में आता है। ये एग्जाम्पल जो है ये काफ़ी फेमस है, अलेक्जेंडर पोप का ये एग्जाम्पल है। आगे हम एग्जाम्पल देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये भी अलेक्जेंडर पोप का है। यहाँ पर एक वर्ड दिया है दाओ। दाओ का मीनिंग होता है you. You great Anna whom three realms obey. Realms यानी कि कोई भी क्षेत्र कह लीजिए, कोई भी राज्य कह लीजिए किसी चीज़ का, यानी किसी का कोई राज्य है या उसका क्षेत्र है, कबीला है उसका। So you great Anna whom three realms obey, तुम, तुम ग्रेट एना जिसे कि तीन राज्य मानते हैं, जिसकी बात तीन राज्य मानते हैं, जिसे तीन राज्य फॉलो करते हैं। हियर समटाइम्स काउंसल, काउंसल यानी कि सलाह करना, किसी सलाह मशवरा करना। हियर समटाइम्स काउंसल टेक, तुम कभी कभी सलाह लेने आती हो। एंड समटाइम्स स्टे, और कभी कभी चाय पीने आती हो। एक तरफ तो पहली लाइन में कह दिया कि वो तीन राज्य जो हैं वो उसे फॉलो करते हैं, दूसरी लाइन में कह दिया कि चाय पी, पीने आती हो यहाँ पर, यानी कि कभी कभी तो सलाह लेती हो, कभी चाय लेती हो, मतलब तुच्छ बात कर दी एंड में। पहले तो बहुत बड़ी उसकी इतनी अच्छाई वाली बात कर दी, ऐसे उसके ऊपर फेम चढ़ा दिया, और लास्ट में क्या किया, उसे एकदम से गिरा दिया, चाय पे बात ला के छोड़ दी। तो ये भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल बन जाता है। अलेक्जेंडर पोप का एग्जाम्पल है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसी के साथ हमारी literary term एंटी क्लाइमैक्स जो है यहाँ पर समाप्त होती है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट literary terms के साथ। जय हिंद।